नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। फ्रेंड्स, आज हम इस क्लास में uttarakhand samanya gyan का प्रैक्टिस सेट नंबर 26 करने जा रहे हैं, जो हमारी एक सीरीज चल रही है uttarakhand samanya gyan प्रैक्टिस सेट सीरीज, जिसके अंतर्गत हम uttarakhand samanya gyan के पी वाई क्यू सोल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम इसका छब्बीसवां प्रैक्टिस सेट सोल्व करने जा रहे हैं। तो चलिएगा शुरू कर लेते हैं आज के अपने इस प्रैक्टिस सेट को। और इस प्रैक्टिस सेट में सभी क्वेश्चन दोस्तों महत्वपूर्ण हैं आपके एग्जाम के लिए। तो पहला प्रश्न रहेगा फ्रेंड्स, कुमाऊं क्षेत्र की परंपरागत ओढ़नी को रंग वाली पिछोड़ा कहा जाता है, इसका कारण है। तो इसका कारण है दोस्तों रंग व कलाकृति और चित्रांकन। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। दूसरा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मिति आंदोलन कब और कहाँ शुरू हुआ? फ्रेंड्स, मिति आंदोलन 1996 में ग्वालदम चमोली से शुरू हुआ था। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। याद रखिएगा, कल्याण सिंह रावत के द्वारा मेती आंदोलन को चमोली के ग्वालदम से शुरू किया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रजामंडल नामक संस्था की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में कहाँ की गई? तो प्रजामंडल नामक संस्था की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में की गई थी दोस्तों देहरादून में। सही आंसर है हमारा ऑप्शन डी। याद रखना है आपको कि प्रजामंडल की स्थापना 23 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को देहरादून में की गई थी। ठीक है, और देहरादून में भी दोस्तों प्रॉपर जगह आती है तो चक्कू वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड के सरयू एवं गोमती नदी के तट पर बसा नगर कौन सा है? तो गोमती एवं सरयू के संगम पर बसा है दोस्तों बागेश्वर। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि सरयू एवं गोमती का संगम कहाँ होता है? तो फ्रेंड्स बागेश्वर में। पांचवा प्रश्न है, उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री हैं दोस्तों नित्यानंद स्वामी। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, जो कि अंतरिम सरकार के पहले मुख्यमंत्री बने थे 9 नवंबर 2000 को। जबकि अंतरिम सरकार के दूसरे मुख्यमंत्री बनते हैं भगत सिंह कोश्यारी, जबकि निर्वाचित सरकार के पहले मुख्यमंत्री बनते हैं एन डी तिवारी। ठीक है, तो निर्वाचित सरकार के पहले मुख्यमंत्री एन डी तिवारी थे। ये सभी प्रश्न दोस्तों आपके उत्तराखंड भंडारपाल 9 जनवरी 2017 को हुए एग्जाम से लिए गए हैं। ठीक है, तो आप निश्चित रहिए ये सभी प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं। आप चाहें इसे नेट पर भी सर्च कर सकते हैं या फिर आपको ये पेपर मिल जाए तो आप वहां से चेक कर सकते हैं। इस सीरीज के माध्यम से दोस्तों आपका रिवीजन कराना मेरा मकसद है।
छठा प्रश्न है दोस्तों, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क स्थापित किया गया था। तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क यह दोस्तों 1936 में स्थापित किया गया था, जो कि एशिया का पहला नेशनल पार्क था। तो सही आंसर है हमारा ऑप्शन सी। और वर्तमान में दोस्तों इसका नाम है रामगंगा नेशनल पार्क, क्योंकि रामगंगा नदी दोस्तों कॉर्बेट नेशनल पार्क के मध्य से होकर बहती है। ठीक है, और यह दोस्तों उत्तराखंड के दो जनपदों में स्थित है, पौड़ी गढ़वाल और नैनीताल में। इसका मुख्यालय दोस्तों कालाडूंगी में स्थित है, जबकि इसका प्रवेश द्वार जो बोला जाता है तो वह दोस्तों ढिकाला को बोला जाता है। अगला प्रश्न है, चंपावत में राजबुंगा नामक किला किस चंदवंशीय राजा द्वारा बनवाया गया था? तो चंपावत में दोस्तों राजबुंगा किला जो बनवाया तो वह सोमचंद के द्वारा बनवाया गया था। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। सोमचंद चंद वंश का संस्थापक होता है और इसी के द्वारा दोस्तों राजबुंगा किला चंपावत के कोतवाली छावनी में बनवाया गया था। ठीक है, और इस किले के लिए दोस्तों इसने चाराल की नियुक्ति की थी। ये चाराल जो होते थे दोस्तों मूल रूप से नेपाल के निवासी होते थे। चाराल हैं दोस्तों कारगी, बोरा, तड़ागी और चौधरी। ठीक है, सीधा आपसे क्वेश्चन भी बनेगा कि सोमचंद के द्वारा चाराल की नियुक्ति की गई, तो ये चाराल कौन से हैं? तो दोस्तों कारगी, बोरा, तड़ागी और चौधरी, जो कि मूल रूप से नेपाल के निवासी होते थे। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में चाय बागान कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स चौकड़ी जो कि पिथौरागढ़ में स्थित है, बेरीनाग यह भी दोस्तों पिथौरागढ़ में स्थित है, ग्वालदम यह दोस्तों चमोली में है। तो इन तीनों जगह पर दोस्तों चाय बागान लगे हैं। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी जगह चाय बागान हैं। फ्रेंड्स उत्तराखंड में चाय की खेती की जो शुरुआत होती है तो वह बिशप हैबर के द्वारा 1824 से मानी जाती है। अगला प्रश्न है, मधुमिता बिष्ट निम्न में से किस खेल की अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं? मधुमिता बिष्ट वेरी इंपॉर्टेंट हैं। ये दोस्तों बैडमिंटन से संबंधित खिलाड़ी हैं, जिन्हें बैडमिंटन क्वीन के नाम से जाना जाता है। इन्हें दोस्तों 1982 में अर्जुन पुरस्कार और 2006 में पद्मश्री पुरस्कार भी दिया गया है। ठीक है, तो मधुमिता बिष्ट इन्हें दोस्तों बैडमिंटन क्वीन के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे ऊंचा बांध निम्न में से कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा बांध है दोस्तों टिहरी बांध। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। ठीक है, टिहरी बांध दोस्तों इसकी कुल ऊंचाई है 260.5 मीटर, जो कि भागीरथी और भिलंगना नदी के संगम पर बना है। ठीक है, अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में चिपको आंदोलन की प्रेरणा थी। तो चिपको आंदोलन जो शुरू किया ये दोस्तों गोरा देवी के द्वारा शुरू किया गया था। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, इसलिए इन्हें चिपको आंदोलन की प्रेरणा माना जाता है। चिपको आंदोलन यह दोस्तों 1974 में शुरू हुआ था चमोली के रैणी गांव में, ठीक है। और चिपको आंदोलन ये दोस्तों वन की कटाई से संबंधित है। इसमें दोस्तों अंगू के वृक्ष को काटा जा रहा था, जिस कारण गोरा देवी के नेतृत्व में दोस्तों इस आंदोलन को शुरू किया गया। गोरा देवी को दोस्तों चिपको वुमेन और अम्मा दादी अम्मा के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, किस विद्रोह को कुमाऊं के बारदोली के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों कुमाऊं का बारदोली ये कहा जाता है सल्ट विद्रोह को, जो कि 5 सितंबर 1942 में हुआ था, ठीक है। 5 सितंबर 1942 को कुमाऊं का बारदोली सल्ट विद्रोह हुआ था, ठीक है। और 5 सितंबर को ही दोस्तों प्रतिवर्ष शहीद दिवस भी मनाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों आपसे पूछा जाएगा कि गढ़वाल का बारदोली किसे कहा जाता है? तो गढ़वाल का बारदोली दोस्तों गुजड़ी गुजड़ू आंदोलन को कहा जाता है, जो 1942 में हुआ था, ठीक है। और इस आंदोलन का नेतृत्व किया था राम प्रसाद नौटियाल ने। तो गढ़वाल का बारदोली गुजड़ू आंदोलन 1942, जबकि कुमाऊं का बारदोली तो दोस्तों सल्ट विद्रोह। अगला प्रश्न है, कपकोट तहसील कौन से जिले में है? तो कपकोट तहसील ये फ्रेंड्स बागेश्वर में स्थित है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, नचिकेता ताल निम्न में से किस जिले में स्थित है? नचिकेता ताल ये दोस्तों उत्तरकाशी में स्थित है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। पंद्रहवां प्रश्न है, उत्तराखंड में एक नाली जमीन कितने वर्ग मीटर है? तो एक नाली जमीन के अंतर्गत दोस्तों 200 वर्ग मीटर जमीन आती है। सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। एक इसी प्रकार दोस्तों क्वेश्चन बनता है कि एक मुट्ठी में कितने ग्राम होते हैं? तो फ्रेंड्स साढ़े बासठ ग्राम होते हैं एक मुट्ठी में, ठीक है, जो कि वजन को मापने से संबंधित एक इकाई थी। अगला प्रश्न है, वन अनुसंधान संस्थान स्थित है। वन अनुसंधान संस्थान ये दोस्तों देहरादून में बना है, जिसे हम शॉर्ट में एफ आर आई के नाम से जानते हैं, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, और देहरादून में बना है। यह दोस्तों 1906 में बना था। इसने अपने 100 वर्ष दोस्तों 2006 में पूरे किए और 2006 को एफ आर आई का शताब्दी वर्ष भी बोला जाता है। बात करेंगे दोस्तों इसके इतिहास की, तो उन्नीस सौ अठहत्तर, सॉरी, अठारह सौ अठहत्तर में दून वन विद्यालय बनता है, ठीक है, देहरादून वन विद्यालय 1878 में। इस विश्वविद्यालय, इस विद्यालय के आगे दोस्तों इंपीरियल फॉरेस्ट स्कूल जो शब्द जोड़ा गया तो वह अठारह सौ चौरासी में जोड़ा गया था और इसे दोस्तों एफआरआई जो घोषित किया गया 1906 में, जबकि इसे डीम्ड का जो दर्जा दिया गया तो वह उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया गया था। तो सीधा याद रखिएगा कि एफआरआई को डीम्ड का दर्जा किस वर्ष दिया गया, तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ इक्यानवे में। और वर्तमान में उत्तराखंड में तीन विश्वविद्यालय डीम्ड का दर्जा, डीम्ड का दर्जा प्राप्त करता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस स्थान पर कुंभ मेला आयोजित नहीं होता है? तो फ्रेंड्स भारत में चार जगह कुंभ मेला आयोजित किया जाता है, ठीक है, देहरादून में किया जाता है, उज्जैन में भी किया जाता है दोस्तों, और नासिक में भी किया जाता है, और एक आता है इलाहाबाद। तो इन चार जगह पर कुंभ मेला आयोजित किया जाता है। जबकि पुष्कर, ठीक है, यहाँ पर कुंभ मेला आयोजित नहीं किया जाता। एक क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि कुंभ मेले को यूनेस्को की सूची में कब शामिल किया गया? तो फ्रेंड्स 7 दिसंबर 2017 को इसे यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया था, ठीक है, और ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जा चुका है। फ्रेंड्स भारत में दो जगह अर्धकुंभ लगते हैं, ठीक है, कहाँ कहाँ पर लगते हैं? तो यह दोस्तों हरिद्वार और इलाहाबाद में लगते हैं। अगला प्रश्न रहेगा दोस्तों, कामेट पर्वत उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? कामेट पर्वत यह दोस्तों चमोली में स्थित है, जिसकी ऊंचाई है सतहत्तर छप्पन मीटर और यह राज्य का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत है, जबकि राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत आता है अठहत्तर सत्रह मीटर पश्चिमी नंदा देवी पर्वत। तो राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत पश्चिमी नंदा देवी अठहत्तर सत्रह मीटर इसकी ऊंचाई है, जबकि राज्य का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत कामेट पर्वत है जो कि चमोली में स्थित है, इसकी ऊंचाई है सतहत्तर छप्पन मीटर, ठीक है। अगला प्रश्न है, गढ़वाल के प्रमुख समाचार पत्र गढ़वाल समाचार मासिक का प्रथम बार प्रकाशन हुआ। तो गढ़वाल समाचार ये दोस्तों हिंदी भाषा का समाचार पत्र था, इसका प्रकाशन किया गया था 1902 में। सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, ठीक है। तो 1902 में दोस्तों इसका प्रकाशन किया गया और इसके संपादक थे गिरजादत्त नैथानी और यह दोस्तों लैंसडाउन पौड़ी गढ़वाल से निकाला गया। तो याद रखिएगा कि गढ़वाल समाचार पत्र 1902 में लैंसडाउन से गिरजादत्त नैथानी के संपादन में शुरू किया गया था और यह हिंदी भाषा का समाचार पत्र था।
इसी प्रकार दोस्तों आता है गढ़वाली समाचार पत्र। ठीक है, गढ़वाली समाचार पत्र यह है गढ़वाली भाषा का समाचार पत्र था जिसका प्रकाशन 6 मई 1905 में बिशंबर बिशंबर दत्त चंदोला के संपादन में देहरादून से किया गया था। तो गढ़वाली समाचार पत्र कहाँ से निकाला गया? देहरादून से। किस भाषा में था? गढ़वाली भाषा में। कब निकाला गया? 6 मई 1905 को। ठीक है, ये सभी बातें दोस्तों आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में औपनिवेशिक संघर्ष किसके समय प्रारंभ हुआ? तो उत्तराखंड में औपनिवेशिक संघर्ष जो शुरू हुआ था तो वह दोस्तों गोरखाओं के समय शुरू हुआ था। औपनिवेशिक मतलब जो दोस्तों यूरोपीय कंपनियां भारत में आ रखी थीं उन्हें ही औपनिवेशिक कहा जाता है। तो अंग्रेजों ने जो उत्तराखंड पर अधिकार करने की कोशिश की तो वह गोरखों के समय से की थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, तरुण कुमाऊं की स्थापना हुई। तो तरुण कुमाऊं एक मासिक पत्रिका है दोस्तों जिसे 1922 में बैरिस्टर मुकंदी लाल के द्वारा लैंसडाउन से निकाला गया था। ठीक है फ्रेंड्स, एक है मेजनी जो कि इटली के रहने वाले हैं। ठीक है, और इनकी पत्रिका आती है यंग इटली, और ये इस यंग इटली पत्रिका की तर्ज पर ही दोस्तों बैरिस्टर मुकंदी लाल ने तरुण कुमाऊं पत्र का प्रकाशन किया था। कब किया? 1922 में लैंसडाउन से। फ्रेंड्स, आपने अभी तक हमारे सभी प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आपने अगर ये सभी प्रैक्टिस सेट देख लिए या फिर आप डेली हमारे प्रैक्टिस सेट से जुड़ते हैं तो दोस्तों मैं मानता हूं आपका रिवीजन अच्छे से हो जाएगा और काफ़ी कुछ दोस्तों आपको नया सीखने को भी मिलेगा। ठीक है, तो एग्जाम के लिए दोस्तों सबसे बेस्ट जो होता है तो वह आपका रिवीजन होता है। अगला प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में लिंग अनुपात है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड का लिंग अनुपात है नौ सौ तिरसठ, जबकि पूरे भारत का जो लिंग अनुपात था तो वह 943 था। और पूरे भारत के लिंग अनुपात से हमारे उत्तराखंड का जो लिंग अनुपात है तो वह 20 ज़्यादा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मेला पशु मेला है? तो उत्तराखंड का दोस्तों सबसे बड़ा पशु मेला था सोमनाथ मेला, जो कि अल्मोड़ा में लगता है। ठीक है, तो फिलहाल में दोस्तों अब शायद बंद हो चुका है क्योंकि अब जानवरों से इतना काम नहीं कराया जाता। जैसे पहले खेतों में जो जुताई वगैरह होती थी तो वह बैलों से, ठीक है, और की जाती थी। तो अब दोस्तों ये सब कुछ बंद हो चुका है, तो इसलिए यह मेला भी अब शायद बंद हो चुका होगा। ठीक है, तो सोमनाथ मेला आपको याद रखना है, यह पशु मेला था राज्य का सबसे बड़ा, जो कि अल्मोड़ा में आयोजित होता था। अगला प्रश्न है कि केदारनाथ दुर्घटना घटित हुई। तो फ्रेंड्स केदारनाथ दुर्घटना जो घटित हुई तो वह 16-17 जून 2013 को घटित हुई थी। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, और यह राज्य की सबसे बड़ी दुर्घटना मानी जाती है। याद रखिएगा कि मंदाकिनी नदी में बाढ़ आने के कारण केदारनाथ पूरा मंदिर ध्वस्त हो गया था। ठीक है, और मंदाकिनी नदी में बाढ़ आने का जो कारण था तो वह दोस्तों चौराबाड़ी ताल में ग्लेशियर के टूट जाने के कारण आना था। ठीक है, अगला प्रश्न रहेगा, मातृसत्ता व्यवस्था उत्तराखंड की किस जनजाति में है? तो मातृसत्ता व्यवस्था यह उत्तराखंड की थारू जनजाति में देखने को मिलती है। ठीक है, जो कि एकमात्र जनजाति है थारू जनजाति, जिसकी व्यवस्था दोस्तों मातृसत्तात्मक है। ठीक है, और बाकी जो सभी जनजातियां हैं हमारी तो वह पितृसत्तात्मक व्यवस्था वाली जनजाति हैं। राज्य की सबसे बड़ी, सबसे ज़्यादा संख्या वाली जो जनजाति है तो वह थारू जनजाति ही है और यह उधम सिंह नगर में निवास करती है। जबकि गढ़वाल की सबसे बड़ी जनजाति जौनसारी जनजाति है। अगला क्वेश्चन रहेगा, पताल भुवनेश्वर गुफा किस जनपद में है? तो पताल भुवनेश्वर गुफा यह फ्रेंड्स पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। फ्रेंड्स आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपने इन सभी प्रश्न में से कितने प्रश्न सही किए हैं। ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में दोस्तों अपना स्कोर ज़रूर शेयर कीजिएगा। चमोली जिले का नोटी क्षेत्र किस उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो नोटी क्षेत्र यह दोस्तों ऑर्गेनिक चाय के लिए प्रसिद्ध है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। अट्ठाईसवां प्रश्न है, पंडित गोविंद वल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो यह फ्रेंड्स अल्मोड़ा में स्थित है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। ठीक है, तो अल्मोड़ा में स्थित है आपका पंडित गोविंद वल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय, जो दोस्तों 1979 में स्थापित किया गया था। इसके अलावा दोस्तों अल्मोड़ा में ही जीबी पंत हिमालय पर्यावरण संस्थान भी स्थित है। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न रहेगा, अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना कब की गई थी? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी 1870 में। तो 1870 में दोस्तों अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना की गई और इसके संस्थापक आते हैं बुद्धि बल्लभ पंत। ठीक है फ्रेंड्स, अल्मोड़ा में जो डिबेटिंग क्लब स्थापित किया गया था तो इसी के द्वारा विलियम म्योर के सुझाव से 1871 में अल्मोड़ा अखबार प्रकाशित किया गया था और इसके पहले संस्था पहले संपादक थे बुद्धि बल्लभ पंत। ठीक है, तो डिबेटिंग क्लब के द्वारा ही दोस्तों 1871 में अल्मोड़ा अखबार निकाला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा कि काली एवं गोरी नदी का संगम कहाँ होता है? तो यह दोस्तों पिथौरागढ़ के डीडी हाट में होता है और डीडी हाट में ही स्थित है जोलजीबी। तो जोलजीबी नामक स्थान पर दोस्तों काली गोरी नदियों का संगम होता है। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। ठीक है, हम बात करेंगे जोलजीबी मेला की, क्योंकि दोस्तों काली गोरी नदी के संगम पर ही जोलजीबी मेला लगता है। ठीक है, जिसकी शुरुआत की गई थी गजेंद्र बहादुर पाल के द्वारा 1914 में। ठीक है, और यह दोस्तों 14 नवंबर को आयोजित किया जाता है। ठीक है, तो जोलजीबी मेला पिथौरागढ़ के डीडी हाट में काली गोरी नदियों के संगम पर लगता है, जो कि एक ऐतिहासिक मेला है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जलाशय उत्तराखंड में स्थित है? तो दोस्तों नानक सागर बांध, ये नानक मत्ता में स्थित है। बेगुल और हरिपुर, ठीक है, ये भी दोस्तों आपके उधम सिंह नगर में ही स्थित है। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। ये जलाशय दोस्तों आपके उत्तराखंड में स्थित हैं। अगला प्रश्न है, ठीक है, अगला प्रश्न रहेगा दोस्तों, प्रशासनिक प्रशिक्षण संस्थान उत्तराखंड में स्थित है। तो प्रशासनिक प्रशिक्षण संस्थान ये दोस्तों नैनीताल में स्थित है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। इसकी स्थापना जो की गई तो वह 1988 में की गई थी। ठीक है, और फ्रेंड्स इसी एकेडमी के आगे आर एस टोलिया शब्द जो जोड़ा गया तो वह 2015 में जोड़ा गया था। तो याद रखिएगा कि आर एस टोलिया वर्तमान में प्रशासनिक प्रशिक्षण अकेडमी का नाम है, जो कि 2015 से जोड़ा गया। तो ये सभी प्रश्न थे दोस्तों हमारे इस प्रैक्टिस सेट में। I hope आपको ये क्लास पसंद आई होगी और मैं मानता हूँ दोस्तों आपका अच्छे से रिवीजन भी हुआ होगा, क्योंकि हमने अधिकतर क्वेश्चन को दोस्तों एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ पढ़ा है। आज का आपका होमवर्क रहेगा, जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा कि अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना कब की गई। ठीक है, तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों होमवर्क के लिए, मत मातृ सत्तात्मक व्यवस्था उत्तराखंड की किस जनजाति में है? तो इन दो क्वेश्चन का दोस्तों आपको कमेंट करके आंसर देना होगा, साथ में बताना होगा दोस्तों आपको ये क्लास कैसी लगी। I hope आपको ये क्लास पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। ठीक है, और फ्रेंड्स अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।